हर हर महादेव दोस्तों आज का राशिफल 25 जूम 2024 दिन मंगलवार मेश राशी आज मंगलवार के दिन मेश राशी के लिए सितारे कहते हैं कि आपकी राशी से भाग्य स्थान में गोचर करते हुए चंद्रमा आपको लाभ दिलाएंगे आपका भाग्य भी आप पर आज महरबान रहेगा धर्म कर्म के काम में आज आपकी रुची रहेगी आपको आज कोई अच्छी खबर भी मिलेगी जिससे आपका मन आनन्दित होगा आज शिव चालिसा का पाठ करते हैं तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा गुलाबी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है अस्सी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है व्रिशब राशी आज के दिन व्रिशब राशी के लिए सितारे बताते हैं कि अगर आप संतान के विशय में चिन्तित हैं तो आपको राहत मिलने वाली है आपकी चली आ रही चिन्ता का समाधान होगा आपको आज प्रबंधन और कार्य कुशलता का लाभ जीवन के विभिन क्षेत्रों में प्राप्थ होगा राजनीतिक और सामाजिक शेत्र में आपको आज अगल पहचान मिल सकती है आज दुरगा चालीसा का पाठ करेंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा मरून और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 88 प्रतीशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है मिथुन राशी मिथुन राशी के लिए आज का दिन लाभकारी है लेकिन इन्हें आज अपनी कुछ जिम्मेदारियों की वजह से दिन्चर्या में बदलाव करना होगा आज शाम का समय आपका मनोरंजक बीतेगा परिवार के साथ आज आनंद पूर्ण समय बिताएंगे आपक आज किसी उत्सव कार्यक्रम में भाग लेने का भी मौका मिलेगा आज गनेश चालिसा का पाठ करें और गनेश जी को दूर्वा अर्पित करेंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 84 प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है करक राशी करक राशी के लिए आज सितारे बताते हैं कि आपको आज अपने कार्यक्षेत्र में सहयोगियों से पूरा सहयोग मिलेगा आपका काम आज सुचारू रूप से चलेगा कार्यक्षेत्र में शुग समाचार मिलने की भी संभावना है व्यापार के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा आपको आज बिजनस में अपनी साख का भी लाभ मिलेगा आज गनेश जी को लड़ू अथवा मोदक का भोग लगाएंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है सिन्ह राशी सिन्ह राशी के लिए आज सितारे बताते हैं कि आपको आज अपनी मेहंत के साथ भाग्य का भी लाभ मिलेगा आपको अपनी वानी और व्यवहार पर ध्यान देने की जरूरत है, इससे आप परिवार और कार्यक्षेत्र में बहतर तालमेल बनाए रख पाएंगे नौकरी में आज आपकी स्थिती अनुकूल रहेगी आज पीपल को जल दें और शिवजी का भी अभिशेक करेंगे तो, आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंध होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 76 प्रतीशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कन्याराशी के जातकों के लिए आज का दिन मिलाजुला रहेगा आपको आज सेहत का ध्यान रखना होगा मानसिक तनाव भी आज किसी न किसी बात को लेकर बना रहेगा यदि किसी बात को लेकर विवाद चल रहा है तो आज दोपहर के बाद इसमें नया मोड आ सकता है व्यापार में आज आपको सामान्य लाभ मिलेगा आज शनी स्तोत्र का पाठ करेंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है चोहत्तर प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है तुला राशी तुला राशी के जातकों के लिए आज का दिन मनोरंजक रहने वाला है आज आपके घर में आनंद और खुशी का माहौल रहेगा आप आज परिवार के साथ पाटी और मौज मस्ती कर सकते हैं आपके घर किसी करीबी मित्र या महमान का भी आज आगमन हो सकता है बच्चों के प्रतिशने और प्रेमी में व्रिध्धी होगी आज दुर्गा चालीसा का पाठ करें और छोटी कन्याओं को फल का दान देतो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा आस्मानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है व्रिष्चिक राशी के लिए सितारे बताते हैं कि आपको अपने स्वास्थ्य के प्रती लापरवाही से बचना होगा जिन जातकों को मूत्र अथवा बायू विकार की समस्या है उनकी परेशानी आज बढ़ सकती है नौकरी में आज आपको आपसी तालमेल बना कर रखना होगा विरोधी आज आज आपको नुकसान पहुचाने का प्रयास कर सकते हैं आज देवी लक्ष्मी की पूजा करें और लक्ष्मी चालिसा का पाठ करेंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंध होगा मरून और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 76 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है धनुराशी धनुराशी के लोगों के लिए आज का दिन लाभकारी रहेगा आपकी राशी में विराजमान चंद्रमा आपको आज बुद्धी कौशल से लाभ दिलाएंगे सितारे बताते हैं कि आपको आज ससुराल पक्ष से आर्थिक लाभ मिलेगा परिवार के सहयोग से आपको आज खुशी मिलेगी जो जातक व्यापार करते हैं उनको आज कारोबार में लाभ का मौका मिलेगा आज गनेश चालिसा का पाठ करें पीपल को जल देनते हैं तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंध होगा केसरिया और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है 89 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मकर राशी मकर राशी के जातकों के लिए आज का दिन आनन दायक रहेगा लेकिन सेहत और खर्च के मामले में आपको अपना ध्यान रखना होगा आपके लिए सलाह है कि आपको आज किसी वाद विवाद से दूर रहना होगा आज भगवान विश्नों की पूजा करेंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है 65 प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्भराशी कुम्भराशी के जातकों के लिए आज का दिन मिलाजुला रहने वाला है आपको आज कोई ऐसी खबर मिल सकती है जिससे आपका मूर खराब हो सकता है लेकिन शाम तक सब कुछ अनुकूल हो जाएगा आज शनी चालिसा का पाठ करें और शिवजी का अभिशेक भी करेंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंग होगा कत्थई और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है 93 प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है मीन राशी मीन राशी के जातक किसी न किसी बात को लेकर चिंतित रहेंगे और मानसिक उलजण भी बना रहेगा संतान से संबंधित किसी बात को लेकर आज आपको चिंता हो सकती है यदि आपके वैवाहिक जीवन में कोई विवाद चल रहा है तो वह आज समाप्त हो जाएगा आज विश्नु चालिसा का पाठ करें और पीपल को दूध मिश्रित जल अर्पित करेंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा शुभरंध होगा जामुनी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 83 प्रतीशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है